मेरे पास में देखिएगा, मेरे पास में जो टाइम, ये इस बात समझ में आपको आई, क्लियर है? फरवरी से आ, जो फैब से आपकी क्लासेस जो है फाइव डेज हो जाएगी, Monday to Friday, five days in a week, पाँच दिन होगी फरवरी से, मतलब पंद्रह दिन के बाद आपकी क्लास पाँच दिन हो जाएगी मेरे साथ में, ठीक है। इतना मुझे कोई स्ट्रेस नहीं है आपके सिलेबस को लेकर के, सिलेबस कब कवर होगा, अच्छे से हो जाएगा कवर, क्योंकि ये मान के चलिए कि हम मैट्रिक्स को अभी ख़त्म कर ही लेंगे और मेरे पास तीन यूनिट बचेगा जिसमें मैं रेगुलर क्लासेस कर करके ये फैब है, सॉरी मार्च से, मार्च से आपकी रेगुलर क्लासेस होगी। मार्च में दो यूनिट को और हम यहाँ पर कवर कर सकते हैं, तो मार्च में दो यूनिट कवर कर लेंगे, तीन यूनिट कवर हो जाएगा, टोटल चार ही यूनिट है। तो चौथा यूनिट हमारे पास है पूरा अप्रैल रहेगा और मई में पंद्रह या बीस पच्चीस से जो भी पेपर होगा पूरा मई आपका फ्री रखूंगा मैं उसमें, ताकि आपका कोर्स अप्रैल के एंड में फिनिश हो जाए। कोशिश करेंगे ऐसा, बाकी समय बताएगा, ठीक है। हाँ जी, given the following national income. अब यहां पर जैसे आप एक बात को देख पा रहे हैं, जरा इस क्वेश्चन को क्या आप ट्राई करना पसंद करेंगे? करिए जरा, ध्यान से देखेंगे जरा। आपके सामने क्वेश्चन है, हम्म, ये क्वेश्चन आपके सामने, देखिए जरा। सबसे पहले आपके पास पे आ, ये कंजम्पशन फंक्शन होगा, होता है, आपने मैक्रो इकोनॉमिक्स में इसको पढ़ा होगा। Consumption function equals to autonomous consumption plus में एमपीएस इंटू वाई, ये कंजम्पशन फंक्शन होता है। खैर आपको इकोनॉमिक्स पे जाने की रिक्वायरमेंट नहीं है, आप अपने मैट्रिक्स कर रहे हो, मैथ्स कर रहे हो, business maths कर रहे हो, उसके अकॉर्डिंग सॉल्व करते हैं। मैं कभी भी किसी भी वेरिएबल की वैल्यू फाइंड करता हूँ, like यहाँ पे क्या पूछा है कि variable C I and Y की वैल्यू फाइंड करो, तो ये सी आई वाई, अगर मैं जिस भी वेरिएबल की वैल्यू फाइंड कर रहा हूं, ये वेरिएबल मेरा हर एक इक्वेशन में इन्वॉल्व होना चाहिए। अगर मैं पीछे एक्स वाई जेड की वैल्यू मैंने फाइंड करी थी लास्ट, ये पीछे याद करो, तो हर इक्वेशन में एक्स वाई जेड था या नहीं था? खैर यहाँ पे तो अभी मैं एक्स वाई जेड पे नहीं लाया हूँ, बट आप यहाँ देखें क्लियर एग्जाम्पल के लिए मैं लिख देता हूँ, इसमें आपको two x plus three y plus z, three x plus five y minus z, seven x minus two y plus eight z equals to seven equals to eight equals to nine. इस केस में मैं एक्स वाई जेड की वैल्यू निकाल रहा था, तो मैं कैसे निकाल रहा था? मैं सारे कांस्टेंट नंबर को अपनी जगह पर ही रख रहा था विद उसके साइन के साथ में, five minus two One minus one and eight. और मेरे लिए तीन वेरिएबल की वैल्यू फाइंड करनी थी एक्स वाई जेड की, लेकिन ये तीनों वेरिएबल कहाँ थे? ये तीनों वेरिएबल तीनों ही इक्वेशन में तीनों वेरिएबल है, तीनों वेरिएबल है एंड तीनों वेरिएबल है। और फाइनली मैं उसको कॉलम वाइज मैं लिख रहा था, आपको अगर याद होगा तो, जिससे कि मल्टीप्लाई करूं तो टू एक्स हो जाए, थ्री वाई हो जाए, वन जेड हो जाए, वापस हमें वही हमारी इक्वेशन मिल जाए। तो आपको ये बात याद होगी कि जिस वेरिएबल को हम फाइंड करने जा रहे हैं वो हर इक्वेशन में इन्वॉल्व होना चाहिए। ठीक है, एग्री करते हैं इस बात से? बिल्कुल एग्री करते हैं। तो आइए, मुझे यहाँ पर जो वेरिएबल फाइंड करना है C I and Y, right side में कांस्टेंट वैल्यू होता है, ये भी आपको पता होना चाहिए। ठीक है, तो यहाँ पर जो आपके पास में A and D like this है, ये आपका एक कांस्टेंट वैल्यू है। हमें मुझे सी आई वाई, सी है, वाई है, आई है, वाई है, तो इन तीनों को छोड़ करके, सी आई वाई को छोड़ करके जो भी है इक्वेशन में वो क्या है, वो हमारा एक कांस्टेंट वैल्यू है। मैं लिख देता हूं पहले, C equals to A plus B Y दिया हुआ है, तो सी और वाई तो मुझे फाइंड करना है, वेरिएबल है, तो कांस्टेंट वैल्यू क्या है, ए है, क्लियर है। लेकिन यहां पर आई नहीं है, तो बट कोई बात नहीं, आई नहीं है तो फिर कोई इसका कोई वो ऐसा इशू है नहीं। ठीक है जी, क्लियर है, ये बात समझे नहीं समझे? अब आप ट्राई करेंगे तो बताइए जरा, कोई प्रॉब्लम है, कोई डाउट है तो पूछो। पिछले क्वेश्चन में आपको मैं ये क्वेश्चन अब करवा रहा हूं। देखिए ये मेरे पास में तो सबसे पहले सी है और उसके बाद आई भी है, तो मैं आई को, आई है नहीं मेरे इस इक्वेशन में, आई होना चाहिए ना, सी तो मिल गया, वाई भी मिल गया, आई नहीं है, तो आई नहीं है तो प्लस क्या कर दो, जीरो आई कर देता हूं। ठीक है, और सी जीरो आई और इसको यहां लेकर आ जाते हैं बी वाई, ताकि कांस्टेंट वैल्यू एक तरफ रहे। दिस वन क्लियर है जी, क्लियर है इक्वेशन वन। चलिए मैं बात करता हूं इक्वेशन टू की। इक्वेशन टू में क्या दिया हुआ है, I equals to D plus E Y. ठीक है, तो यहां पर क्या है, सी नहीं है, क्योंकि जो मैं फाइंड करना है आई तो मिल गया एंड वाई भी मिल गया मुझे, सी नहीं है तो मैं लिख सकता हूं इसमें दिस वन, मैं लिख सकता हूं इसमें zero C plus I minus E Y equals to D. Clear है, क्योंकि मुझे जो वेरिएबल पूछ रहा है वो हर इक्वेशन में होना चाहिए। अब थर्ड इक्वेशन लेता हूं मैं, क्या है मेरे पास में, y equals to I plus C. अब y equals to I plus C है, y भी है और मेरे पास में i भी है और मेरे पास में c भी है, c है, i है और मेरे पास में क्या है, y भी है। तो यहां पर मेरे पास में जो है आ, वही काम करते हैं, क्या, c plus I minus y equals to क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। बताओ जरा ये तीनों इक्वेशन आपको समझ में आया या नहीं आया, मैंने कैसे बनाया, एक बार देख लो आराम से, फिर कोई डाउट है तो आप मुझसे पूछ लो। बताओ ये क्वेश्चन समझ में आया नहीं आया? मैं इस इक्वेशन को एक बार लिख के आपको दिखा देता हूं कि क्या करा है मैंने। मेरे पास में क्या है equation first, C plus zero I minus B Y, जो वेरिएबल नहीं है जीरो से लगा दो उसको, आपके क्वेश्चन में कोई इंपैक्ट नहीं पड़ेगा, constant value. Equation two, zero C plus I minus E Y equals to D. अब यहां पर देखते हैं हम, हमारे पास में क्या है, third equation, C plus I minus Y equals to zero, constant value. बताइए जरा, यहां पे मैं एक काम कर सकता हूं क्या, मेरे तीनों वेरिएबल सबके पास आ गए, C I I Y C I Y C I Y, same order में, पहले सी फिर आई फिर वाई, पहले सी फिर आई फिर वाई। अब मैं एक काम कर सकता हूं, यहां से सी आई वाई कॉमन ले सकता हूं, तो क्या बचेगा, यहाँ से सी ले लूंगा तो एक बचेगा, यहाँ क्या बचेगा जीरो बचेगा, यहाँ क्या बचेगा माइनस बी बचेगा, यहाँ सी हटा दूंगा तो मैं क्या बचेगा जीरो बचेगा, यहाँ पर क्या बचेगा एक, और यहाँ पर क्या बचेगा माइनस का ई। और यहाँ पर अगर आप देखते हैं तो क्या बचेगा आपके पास में एक, और यहाँ पर एक बचेगा माइनस का एक बचेगा, दिस वन। और जो कॉमन वेरिएबल है मैं उसको लिख देता हूँ यहाँ पर क्या है मेरे पास में C I Y, this one. Clear है जी? इक्वल्स टू क्या जाएगा A D zero, this one. Clear है? तो यहां पर मैं इसको क्या करने वाला हूं, यहां पर मैं इसको ए मैट्रिक्स और एक्स मैट्रिक्स और बी, तो वही हमारे पास है फिर से एक्स इक्वल्स टू क्या आ जाएगा ए इनवर्स और बी। और आपको पता है कि ए इनवर्स कैसे निकालते हैं आप, वन अपॉन में determinants of A. A inverse के बहुत सारे तरीके हैं आपके पास में, एक तो अभी मैंने बताया जिसमें एडजॉइंट से निकालते हैं, एक आपको बता रखा है मैंने इनवर्स में कैसे निकालते हैं आप कि D one divided by determinants of matrix original matrix, D two divided by determinants of original matrix. तो जैसे सबसे पहले अगर आप यहाँ पर इस मैट्रिक्स का डी, अब आइए मैं इस पर सॉल्व करता हूँ। याद है ना आपको मैंने वेरिएबल की वैल्यू निकालने का एक फॉर्मूला भी दिया था जो कि डिटर्मिनेंट से निकालोगे। तो मेरे पास में जो ए मैट्रिक्स है मैं उसको साफ साफ लिख लेता हूँ कि क्या है मेरे पास में। ए मैट्रिक्स इक्वल्स टू मेरे पास में है वन जीरो माइनस बी और zero one and minus E one one and minus one. मेरी बात समझे? ये है डिटर्मिनेंट्स निकालेंगे सबसे पहले इसका हम। डिटर्मिनेंट्स निकालेंगे हम इसका सबसे पहले दिस वन। तो डिटर्मिनेंट्स कैसे निकलता है, फर्स्ट और ये आपका खत्म one one minus E and minus one, ठीक है जी। देन माइनस जीरो और दिस वन, तो zero one minus E and minus one, and उसके बाद आपके पास में प्लस थर्ड नंबर, तो ये माइनस बी है। तो सॉल्व करेंगे zero one one and one. आइए डिटर्मिनेंट्स ऑफ ए निकालते हैं हम। तो मेरे पास में क्या आ जाएगा, माइनस का वन एंड माइनस, और ये आपके पास हो जाएगा माइनस का ई, माइनस ई, ठीक है, पीछे माइनस हो जाता है। ये तो जीरो तो सबको जीरो कर देगा, इसको छोड़ दीजिए। माइनस बी और आप अंदर सॉल्व करेंगे तो क्या होगा आपके पास में जीरो एंड माइनस वन, तो आपके पास में डिटर्मिनेंट्स ऑफ ए क्या आ जाएगा आपके पास में माइनस और प्लस सी और प्लस बी, तो आपके पास में डिटर्मिनेंट्स ऑफ ए आ गया B plus C minus one, क्या हुआ B plus C minus one, ये आपका डिटर्मिनेंट्स ऑफ ए हुआ। और आपको एक ये चीज याद भी होगी कि हम यहाँ पर मैट्रिक्स चेंज करेंगे, डी वन में निकालने जा रहा हूँ, मैं डी वन निकालने जा रहा हूँ, तो डी वन मैं कैसे निकालूंगा, सब मेरा सेम मैट्रिक्स रहेगा बट उसमें जो है फर्स्ट कॉलम में मैं राइट वाली वैल्यू रिप्लेस कर दूंगा, फर्स्ट कॉलम में राइट वाली वैल्यू रिप्लेस कर दूंगा, तो क्या हो जाएगा ए डी जीरो, बाकी सारे के सारे सेम रखूंगा, zero one one and minus B and minus E, E है ना हमारे पास में ई वाई, हाँ माइनस ई माइनस वन। आइए इसका डिटर्मिनेंट्स निकालते हैं हम, तो वही काम करेंगे हम सबसे पहले क्या कि A one one minus E and minus one, उसके बाद माइनस का जीरो और उसके बाद हम करेंगे यहाँ पर सेकंड, ये दिस वन गया तो D zero minus E and minus one, और उसके बाद मेरे पास है माइनस का बी, तो ये गया तो D zero one and one, तो सॉल्व करेंगे इसको तो ए और ब्रैकेट में क्या हो जाएगा मेरे पास है माइनस वन और ये माइनस और ये हो जाएगा मेरे पास में माइनस ई, ठीक है जी। और आगे सॉल्व करते तो जीरो हो जाएगा, तो यहाँ पर माइनस का बी ब्रैकेट तो डी माइनस जीरो हो गया ये। तो सॉल्व करते हैं यहाँ पर हम ए, तो क्या आएगा मेरे पास में minus one and plus E और यहाँ पर हो जाएगा मेरे पास में माइनस बी डी। आगे सॉल्व करते हैं तो क्या होगा मेरे पास में minus A plus A E minus B D, ये डी वन आ गया मेरे पास में। बात समझे, क्लियर है? तो सबसे पहले अगर आप देखते हैं कि अगर आपको यहाँ पर वैल्यू सी की निकालनी है तो कैसे निकालोगे सी की वैल्यू, क्योंकि इसकी वैल्यू निकाल रहे हैं ना आप, दिस वन, ये आपने इक्वल रखा ना आपने इसके, तो यहाँ पर वैल्यू सी की कैसे आएगी, तो स्पेस कम पड़ रहा है, दिखना चाहिए बस, हम्म, दिख तो रहा है।
हाँ जी, तो अब आप बताइए जरा इस तरीके से मैं यहाँ पर किसका वैल्यू, सी की वैल्यू कैसे निकाल सकता हूँ। सी की वैल्यू मैं इसको पिंक में इसमें लिखता हूँ, तो सी की वैल्यू कैसे निकलेगी। सबसे पहले आपने डी वन निकाला और आपने डिटर्मिनेंट्स निकाला, ठीक है जी, क्लियर है। तो डिटर्मिनेंट्स, ओरिजिनल डिटर्मिनेंट्स अगर आप डी वन को डिवाइड कर देंगे तो आपके पास में वैल्यू आ जाएगी, क्लियर है। सी इक्वल्स टू पहली D one divided by D, तो डी वन कितना है आपका, आपका डी वन आया minus A plus A E minus B D और अपॉन आपके पास में डी और जो ओरिजिनल आपके मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट्स था, तो कितना है आपके पास में B plus C minus one. तो ये आपका जो है कंजम्पशन की वैल्यू आ गई, क्लियर है। सिमिलर इसी तरीके से क्या आप डी टू निकाल सकते हो, क्या आप डी टू निकाल सकते हैं, डी टू, तो डी टू के मैट्रिक्स कैसे फॉर्म होगा, इस बार आपका ओरिजिनल मैट्रिक्स का फर्स्ट वाला सेम रहने वाला है वन जीरो एंड वन, और सेकंड वाले में आपका रिप्लेसमेंट हो जाएगा ए डी जीरो का, ए डी जीरो का। थर्ड वाला सेम रहेगा minus B minus E and आपका माइनस वन, ठीक है जी। अब इसकी वैल्यू डी टू की वैल्यू अगर आप निकाल लेते हैं यहाँ पर तो आपके पास में क्या आ जाएगा वन और दिस वन मैट्रिक्स, तो D zero minus E and minus one, then minus का आपके पास में क्या आ जाएगा यहाँ पर, माइनस का आपके पास में यहाँ पर ए हो जाएगा एंड सॉल्व करेंगे आप तो zero one minus E and minus one और यहाँ पर माइनस का बी और क्या होगा आपके पास में zero one D zero. Clear है जी, समझे। सॉल्व करते हैं फॉर डी टू के लिए तो क्या आ जाएगा ये माइनस का डी और सॉल्व करेंगे तो माइनस ये हमारे पास में क्या है डी, आ, हमने कौन सा लिया है, फर्स्ट लिया है ना, फर्स्ट लिया दिस वन, दिस वन गया तो डी जीरो है, डी जीरो है, ठीक है। तो ये तो जी, ये हमारे पास में क्या गया माइनस डी और ये मेरे पास जीरो, जीरो कोई साइन होता नहीं है। अब माइनस ए यहाँ सॉल्व करेंगे जीरो और ये क्या हो जाएगा माइनस का ई माइनस का बी, ये तो जीरो हो गया और ये हो जाएगा मेरे पास में डी। तो सॉल्व करते हैं D two equals to minus D and plus A E and minus B D, ठीक है जी। तो अब यहीं पर मैं किसकी वैल्यू निकाल सकता हूँ, सेकंड वाले से। सेकंड वन डी टू निकाला है ना, तो मेरे पास में सेकंड जो है वेरिएबल क्या है, सेकंड वेरिएबल मेरे पास में आई है, तो आई इक्वल्स टू क्या होगा डी टू डिवाइडेड बाय वही ओरिजिनल डिटर्मिनेंट। डी टू क्या है मेरे पास में minus D plus A E minus B D और अपॉन डिटर्मिनेंट्स आपके पास में जो है वो क्या है हमारे पास में डिटर्मिनेंट्स जो ओरिजिनल मैट्रिक्स का था B plus C and minus one. मेरी बात समझे या नहीं समझे, क्लियर है? तो आपको ये चीज़ें क्लियर हो रही हैं, चीज़ें आपको ये समझ में आ रही हैं या नहीं आ रही हैं, आप ये बता दीजिए मुझे पहले तो जल्दी से फटाफट से। तो इसी तरीके से क्या y की वैल्यू निकाल सकते हो आप, क्या आप y की वैल्यू निकाल सकते हैं? सवाल आपसे पूछ रहा हूं मैं। चलिए ठीक है, अब फॉर y के लिए तो मैं पहले डी थ्री निकालूंगा। डी थ्री का जो मैं आपका मैट्रिक्स बनाने जा रहा हूं, तो ओरिजिनल मैट्रिक्स में पहले दो कॉलम तो आपके एज इट इज रहने वाले हैं, थर्ड कॉलम में आपकी रिप्लेस हो जाएगी वैल्यू क्या, A D and zero. Clear है जी? सॉल्व करते हैं यहाँ पर, तो वन, तो ये गया आपके पास है वन वन डी और जीरो माइनस जीरो, अब समथिंग कुछ भी हो तो जीरो हो जाएगा, ठीक है जी। और उसके बाद मेरे पास में आएगा प्लस का A, then zero one one and one. तो सॉल्व करते हैं, ये जीरो और ये माइनस का हो गया डी, ये तो जीरो हो गया। यहाँ सॉल्व करेंगे तो प्लस ए, तो ये जीरो और ये क्या हो गया मेरे पास में वन, तो ये ए ही हुआ। क्लियर है जी? तो ये मेरे पास में वैल्यू किसकी आ गई, वैल्यू मेरे पास में डी थ्री की आ गई। तो इसी तरीके से वैल्यू हम किसकी निकाल रहे हैं, y equals to D three by D. तो डी थ्री क्या, माइनस डी प्लस ए, और आपके पास में ओरिजिनल मैट्रिक्स क्या है हमारे पास में, b plus c minus one. लो जी, बात समझे या नहीं समझे? क्लियर है? हर लेवल का सवाल आपको करवा रहा हूं, चीजें क्लिक होनी चाहिए, आगे चीजें आपके लिए आसान होंगी, मुश्किल नहीं होंगी। कुछ क्वेश्चंस होंगे इसके लेंथ बड़े होंगे, बट कोई बात नहीं, आपको सारे क्वेश्चंस को अच्छे से करना है, ठीक है जी। इतने ज़्यादा नंबर ऑफ क्वेश्चंस की आपकी प्रैक्टिस मैं इसलिए करवा रहा हूँ। अगर मैं नंबर ऑफ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस आपकी नहीं करवाऊँ और सिर्फ एक एक क्वेश्चन करवा करके और चैप्टर को मैं वाइंड अप कर दूँ, तो मेरे लिए एक आसान है काम, आपको भी अच्छा लगेगा। अभी फिलहाल इसलिए अच्छा लगेगा क्योंकि आपका कोर्स जल्दी से दो तीन चैप्टर आपके हो गए हैं। मैट्रिक्स में भी इक्कीस टॉपिक हैं, अलग अलग टॉपिक्स हैं, कहाँ से स्टार्ट कर देखो क्या क्या चीज़ पढ़ना पड़ा हमें। तो अगर मैं जल्दी से दो चैप्टर करवा दूँ तो आप भी को भी अच्छा लगेगा और मेरे लिए भी काम का बर्डन हो जाएगा, क्योंकि मैं भी तीन दिन में ही काम करूंगा। या तो मैं अगर मार्च में ही अगर आपका कोर्स पूरा कर देता हूं तो मेरे को तो अप्रैल में पढ़ाना ही नहीं पड़ेगा। ये बात देखिएगा ना, फिर अप्रैल मई में फ्री हो गया मेरी तरफ से तो। लेकिन अभी अच्छा आपको लगेगा, लेकिन नेक्स्ट जब आप एग्जाम में बैठोगे तो आप ये सवाल अगर एग्जाम्स में आए, देखिए यहां पर आर पार की लड़ाई है, इसमें कोई थ्योरी सब्जेक्ट है नहीं, कोई एक दो एंट्री आपकी मिस्टेक होगी तो उसके एक दो नंबर काट लेगा। जब आप क्वेश्चंस को अंडरस्टैंड ही नहीं कर पाए, समझ ही नहीं पाए, पहले आपने किया हुआ ही नहीं है, वो क्लिक नहीं करेगा एग्जाम में, बड़ा मुश्किल हो जाएगा। और उस क्वेश्चन के साथ में आप क्या हाथ पैर मारेंगे, या तो पूरे फुल मार्क्स ले जाओगे या तो जीरो नंबर मिलेगा। मेरी बात समझिएगा, चार सवाल आपको करने हैं, उसमें से दो सवाल के साथ में भी आपके ऐसा हो गया कि जो आप अंडरस्टैंड ही नहीं कर पाए उसको क्या होगा, तो आप बताइए उसमें तो आप जीरो मार्क्स ही आएंगे, उसमें कोई गुंजाइश ही नहीं है। और दो क्वेश्चन कर करके आपका स्कोर सीधा पचास परसेंट पे आ जाएगा। तो ये देखिएगा, अगर वहां पे तीन बाई चांस ऐसा हो गया तो एक सवाल से तो पास नहीं होंगे, सीधा फिर आपका बैक है। तो इसलिए बहुत सिंसियर सब्जेक्ट है आपके पास में, बड़ा सेंसिटिव सब्जेक्ट है आपके पास में। इतना सेंसिटिव है कि या तो बच्चा फुल स्कोर कर देता है या तो बच्चा जीरो नंबर लाता है, बीच का कोई रास्ता ही नहीं है इसमें, समझे?
ये माइनस ए होगा, माइनस ए होगा। आ जाओ, हाँ जी देखो जरा इक्वेशन में क्या रहता है जनरली। मैं यहाँ पर तीन इक्वेशन देख पा रहा हूँ, जैसे आप देखें मैं इक्वेशन एक ये देख पा रहा हूँ, एक ये और एक ये, तीन इक्वेशन देख रहा हूँ। और मुझे जो वेरिएबल पूछ रहा है वो सी आई वाई, तो जो चीज मुझे फाइंड करनी है वो हर इक्वेशन में होना चाहिए। तो यहाँ सी तो मिल गया, यहाँ पर वाई तो मिल गया, लेकिन यहाँ पर आई नहीं मिला। तो जब आई मुझे यहाँ पर नहीं मिला तो मैंने आई को अपनी तरफ से क्रिएट करा जीरो आई कर करके। जैसे देखो मेरे पास में क्या था, C equals to A B Y, तो सी तो है बट आई नहीं था, तो आई को मैंने क्रिएट करा जीरो आई कर करके और बी वाई इधर ले आया। मेरी बात समझे? और जो मेरे वेरिएबल को छोड़ करके जो चीज है वो कांस्टेंट नंबर है, तो सी वाई वेरिएबल को छोड़ के जो पूछ रहा है, जो बाकी बचा वो कांस्टेंट नंबर है, तो कांस्टेंट नंबर को राइट पे लिखते हैं। तो मैंने क्या करा, यहाँ पर ए को यहीं रहने दिया, बी वाई को यहाँ ले आया और जीरो आई लिख दिया। इक्वेशन वन। इक्वेशन टू अगर मैं देखूँ तो मुझे चाहिए सी आई वाई, तो मुझे आई तो मिल गया, वाई मिल गया, सी नहीं मिला, तो इसमें सी नहीं मिला तो सी, सी मैंने क्रिएट करा जीरो सी करके, आई भी कांस्टेंट नंबर है। और उसी तरीके से इसमें भी मेरे पास में तो खैर तीनों ही मिल गए सी आई वाई। तो बस मैंने क्या करा, इस ऑर्डर में पहले सी है तो पहले सी लिखा, फिर आई है तो आई लिखा, देन वाई को यहाँ लिया माइनस वाई, तो उधर कुछ नहीं बचा, जीरो बच गया। बस ये तीन इक्वेशन मैंने ऐसे डेवलप करा है। क्लियर है, समझ गए जी? कोई डाउट? अब एक।